हेलो नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalks. BiggBoss 15 का आज का ये जो एपिसोड था ये अपने आप में मजाक था और मजाक से ज़्यादा कुछ भी नहीं था। और मजाक से याद आया कि भाई राखी सावंत जो है वो ticket to finale जीत चुकी हैं, जो कि शायद हम कल नहीं परसों नहीं, शायद हम लोग फ्राइडे की नाइट तक ये सारी चीज़ें देखेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ें या इंपॉर्टेंट टास्क तो मेकर जो है वो इग्नोर कर देते हैं, लेकिन भाई स्पॉन्सर्ड टास्क जो होती हैं ये बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं, क्योंकि भाई वो कंपनियों से पैसा वगैरह मिलता है और बिग बॉस का खर्चा पानी इन्हीं स्पॉन्सर्ड टास्क से चलता है। तो यह आपने देखा कि कैसे स्पॉन्सर्ड टास्क के ऊपर खाम खाम में टाइम खर्च किया गया। और आप बिग बॉस का लेवल देखिए कि किस कदर गिरता जा रहा है कि नॉमिनेशन एलिमिनेशन जिनके लिए सलमान बोलता है कि जनता के हाथ में पावर होती है, लेकिन आप देखिए कि नॉमिनेशन में कौन जाएगा ये घर वाले तय करते हैं, नॉमिनेशन से बचेगा कौन ये बात भी घर वाले सॉरी बिग बॉस के द्वारा भेजे गए गधे तय करते हैं। मैंने अपने कल के रिव्यू में कहा भी था कि भाई घोड़ों की रेस में कौन सा घोड़ा आगे जाना चाहिए इसका फैसला कुछ गधे करेंगे, और इन गधों का दिमाग कितना तेज चलता है ये आप सबने देख ही लिया है। इन तमाम गधों ने मिलकर के राजीव अडातिया को सेव किया है। अगर मैं गलत नहीं हूं तो पिछले वीक भी इन तमाम गधों ने राजीव अडातिया को ही इम्यून किया था और 3 लाख का प्राइज मनी भी राजीव अडातिया लेकर के आ गए थे, लेकिन फिर नो एलिमिनेशन होता है और पिछले वीक की जो इम्यूनिटी थी वो वहीं के वहीं बर्खास्त हो जाती है। लेकिन यहाँ पर हाँ, पिछले वीक राजीव के साथ निशांत भी इम्यून सेव हुआ था, लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि राजीव अडातिया वंस अगेन सेफ हो जाते हैं और डेवो और अभिजीत और रितेश जो प्लान करके आए थे उस प्लान पर या राखी सॉरी राखी ने तो खैर बाद में पानी फेरा, Rashmi Desai ने पहले ही पानी फेर दिया। और प्रतीक जितना ओवरलैप करता है, जितना ये इरिटेट करता है, प्रतीक जो कि सोच रहा था कि ये कद्दू लीना जो कि POTTY-LEENA और वो डम्बोलीना के दोस्त थे, ये भी डम्बोलीना जैसी डम्बो की, लेकिन नहीं, रश्मि ने यहाँ पर अलग ही ट्रैक पर अपनी गाड़ी लेकर के चली गई और रश्मि ने यहाँ पर karan Kundra को सेव कर दिया। हमने देखा कि ये जैसे ही karan Kundra सेव होता है ये प्रतीक चालू हो जाता है, अरे आप तो अनफेयर हो, अपन फेयर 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 हो, एकदम जो रिपीट मोड पर उसका जो बाजा बजने लगता है। प्रतीक के लिए क्या कि जब तक डम्बोलीना ने या, या बिचुकले ने या राखी के सो कॉल्ड एनआरआई पति ने जिस तरह से एक पैटर्न फॉलो करके प्रतीक को सेव करा, तब तक अरे सब कुछ फेर है, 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 जनता नहीं देख रही, जनता नहीं देख रही। लेकिन जैसे ही रश्मि ने करण को सेव कर दिया, अरे जनता देख रही, जनता देख रही, अपन फेर, अपन फेर, अपन फेर, अपन फेर, ये बल का प्रयोग, बल का प्रयोग, ये गलत है, गलत है, मैंने नहीं किया, मैंने नहीं किया, ये एकदम बच्चों की तरह ये हरकतें करता प्रतीक। और मुझे आश्चर्य है कि ऐसे लोग जो पिछले 2-3 सीजन से मुझे सपोर्ट करते आए हैं, क्योंकि मैं कलर्स फेस के अगेंस्ट रहता हूं, लेकिन अब मैं देख रहा हूं कि भाई ऐसे कुछ लोगों को, उनके मैं नाम भी अच्छे से जानता हूं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मुझे उन लोगों की कमेंट आते हैं, अब उन लोगों के गुर्दे छिल रहे हैं कि मैं प्रतीक या फिर karan Kundra को सपोर्ट क्यों नहीं करता हूँ। मतलब पिछले 2 सीजन में कुछ एक लोग हैं जिनको मैं व्यक्तिगत तौर पर जानता भी हूँ, भाई भारी मुझे सपोर्ट करते थे क्योंकि भाई आप कलर फेस की मस्त बजाते हो, बढ़िया बजाते हो, लेकिन अब उन लोगों के लिए मैं अनफेयर हो गया हूँ। ठीक वैसे ही जैसे अब प्रतीक के लिए रश्मि अनफेयर हो गई। अब उन लोगों की एक्सपेक्टेशन मेरे से ये है कि मैं प्रतीक को ग्लोरीफाई करूँ, जस्टिफाई करूँ, सपोर्ट करूँ, जबकि मैं जानता हूँ कि प्रतीक किस कदर फेक इंसान है। अगर आपको नहीं पता तो मैंने अपना जो दूसरा चैनल है DskTalks 2.0, उस पर एक वीडियो डाला है, आज ही डाला है। उसमें बिग बॉस ओटीटी का एक क्लिप भी है कि जहां पर प्रतीक के लिए एंटरटेनमेंट का मतलब होता है तोड़फोड़ करना, मारना, लड़ना, झगड़ना, कैसे ये फेक फाइट प्लान करता है, फिर बाद में विक्टिम कार्ड खेलता है। ये कुछ क्लिप्स एंड एक वीडियो डाला है मैंने अपने दूसरे चैनल पर, उसे आप देख लीजिएगा। चाहिए तो उसका लिंक मैंने कम्युनिटी टैब में और इस, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप उस चैनल पे <laughs> वो वीडियो है वो देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर तो कलर्स वाले और YouTube वाले पीछे पड़े हैं, इसलिए मैं यहाँ पर कम्युनिटी स्ट्राइक और कॉपीराइट स्ट्राइक इन्वाइट नहीं करना चाहता, इसलिए बैकअप चैनल पर वो वीडियो डाला हुआ है। आप देख लीजिएगा कि कितना जेन्युइन है, कितना ऑनेस्ट है और कितना रियल है। आई थिंक प्रतीक के अंधे फैंस उस वीडियो को ना देखें क्योंकि तुम सबके गुर्दे छिल जाएंगे। और karan Kundra तो मेकर्स का डे वन से फिक्स्ड विनर है, तो जिसे मेकर्स सपोर्ट कर रहे हैं उसे हमारे तुम्हारे सपोर्ट की कोई जरूरत नहीं है। तो ये बात मैंने उन लोगों के लिए कही है जो मुझे बार बार आके कन्विंस करते हैं या इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं कि डीएस के भाई आप प्रतीक को सपोर्ट करो जी, रियल है, जेन्युइन है, ये है वो, आप karan Kundra को क्यों नहीं सपोर्ट करते। अरे karan Kundra की अगर टट्टी भी वो करता है ना तो मेकर्स करण नीति करण नीति बोल देते हैं। तो ऐसे हगोड़े को जिसका खुद का कोई खेल नहीं है, जिसको सलमान खान बोल चुका है कि तुम तो दिखते ही नहीं हो, तुम्हारा तो कोई गेम ही नहीं है, मीडिया बोल चुका है कि तुम फेक हो, लेकिन ऐसे फेक को भी यहाँ पर मीडिया वाले टॉप फाइव में जगह देंगे। तो ऐसे इंसान जिसे मेकर्स इतना पैम्पर कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं, बार बार ये नियम तोड़ता है, हिंसा करता है, लेकिन निकालना तो दूर, इसको तो नॉमिनेट तक नहीं किया जाता है। तो आप देख लीजिए, ऐसे लोगों के लिए लोग मुझे बोलते हैं कि भाई तुम उनको सपोर्ट करो, भाई ऐसे को तुम ही सपोर्ट करो। मैं कलर्स की जो प्लानिंग होती है उसके हमेशा अगेंस्ट ही खड़ा रहता हूँ। अगर दो सीजन से मैं तुम लोगों को अच्छा लगता रहा हूँ, सडनली तुम लोगों को मैं बुरा लगने लग गया हूँ, तो खराबी तुम्हारे दिमाग में है, मेरे दिमाग में वो खराबी नहीं है। मैं जो एक फर्म स्टैंड लेकर के पहले खड़ा हुआ था, आज भी वही मशाल पकड़े मैं खड़ा हूँ। तुम लोगों की ओपिनियन, तुम लोगों का गिरगिट वाला तेवर तुम लोग दिखा रहे हो, तो भाई तुम किसी और चैनल पर जाकर रिव्यू देखो, क्योंकि शायद तुम लोगों को सच सुनना अब अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि गिरगिट की तरह रंग तुम बदल सकते हो, थूक कर तुम चाट सकते हो। मैं उन लोगों में नहीं हूं जो कंटेस्टेंट को देखकर अपनी थॉट प्रोसेस बदल लूं, या फिर पिछले सीजन में कलर्स फेस के खिलाफ था तो अब मैं बोलूं हाँ हाँ भाई करण डिजर्विंग ये है वो, ये अपन से नहीं होता। तो यहाँ पर karan Kundra को रश्मि ने पहले सेव करा और कर, रश्मि ने यहाँ पर एक्चुअली थोड़ी लॉजिकल बातें भी की जो कि हमने सो कॉल्ड सबसे ज़्यादा आईक्यू वाले इंसान के टाइम पर नहीं देखी। जब हमने देखा था कि प्रतीक कितनी ओवरलैपिंग कर रहा था, तेजा अच्छे पॉइंट रख रही थी लेकिन ओवरलैपिंग इतनी कर रहा था प्रतीक, नहीं नहीं ये गलत है, ये गलत है, गलत है, गलत है, नहीं नहीं अब ये है, अब वो, अब वो, मतलब सामने वाले को बोलना ही नहीं दे रहा था। लेकिन सबसे ज़्यादा आईक्यू वाला इंसान वहां पर एक बार भी नहीं उसने बोला कि नहीं भाई रुक जा, थम जा, ब्रेक ले ले, पानी पी ले, सामने वाले के पॉइंट सुनने तो दे।
लेकिन नहीं भाई, जब आप ऑलरेडी माइंड बना के आए हो कि आपको प्रतीक को सेव करना है तो फिर आप किस कदर अपनी कंपनी में डिसीजन लेते होगे, किस कदर कंपनी के स्टॉक को अप कराते होगे, कैसे कोडिंग करते होगे, कैसे क्लाइंट्स की डिमांड्स आप फुलफिल करते होगे, शायद आपके केबिन के अंदर भी लोग ऐसी ओवरलैपिंग करते होंगे, तो किस हिसाब से राखी का ये नकली और नल्लापति कंपनी चलाता होगा आपको खुद को समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ रश्मि ने जैसे ही करण को सेव करा, भाई गुर्दे छिल गए, इनकी एकता वीआईपी जोन की एकता में फूट पड़ गई, दरार पड़ गई। और बिचुकले हो या फिर डम्बोलीना के तो गुर्दे छिल गए, क्योंकि डम्बोलीना को तो अभी प्रतीक से बहुत ज्यादा मोहब्बत हो रही है। ये इश्क है, ये मोहब्बत है, ये रिश्ता क्या कहलाता है? यह रिश्ता कुछ और नहीं, ये POTTY-LEENA कहलाता है। पॉट, पॉटी यानी पॉटिक यानी प्रतीक, और डम्बोलीना की लीना तो यहाँ हम देख ही रहे हैं। डम्बोलीना के गुर्दे छिल गए कि प्रतीक कैसे इस राउंड से बाहर हो गया। और प्रतीक जो कि बड़े you know घमंड में चल रहा था कि यार उसे बिचुकले ने बचा लिया, उसे रितेश ने बचा लिया, उसे डम्बोलीना ने बचा लिया, तो कद्दूलीना भी बचा लेगी। लेकिन कद्दूलीना थोड़े अलग ट्रैक पर चल रही है और ये तो हम जानते ही हैं कि भाई लाइकिंग्स अलग अलग हैं। वैसे यहाँ पर रश्मि उर्फ कद्दूलीना ने एक पॉइंट बहुत अच्छा पकड़ा, जैसे ये प्रतीक कह रहा बल प्रयोग बल प्रयोग, हिंसा करते फिजिकल होते मेरे को उठा उठा के पटका। रश्मि ने बहुत अच्छे से ये इस सिचुएशन को हैंडल किया। उसने बोला कि आप भी तो जाते ही हो ना, ऐसा तो है नहीं कि करण आता हो अपने घर से निकलकर आपको पटकने के लिए, आप भी तो चार्ज करके जाते ही हो, आप भी तो पूरी तरह से इंस्टिगेट करते ही हो, तो ये मत बोलो कि बल प्रयोग आपके ऊपर हुआ। अगर ऐसा था तो आप बैक ऑफ हो जाते ना, पीछे चले जाते, लेकिन आपको भी तो पंगा लेना ही है। तो प्रतीक विक्टिम कार्ड भर भर के खेलता है और आश्चर्य होता है कि कई लोग प्रतीक को आसिम से कंपेयर करते हैं, भाई आसिम ने विक्टिम कार्ड कभी नहीं खेले थे। जिस तरह से ये प्रतीक हर चीज़ में रो देता है, पहले पंगा लेता है और फिर रोने लगता है और फिर खुद को लोन वॉरियर भी दिखाता है। तो यहाँ रश्मि ने काफ़ी बखूबी इसके प्रतीक की नब्ज पकड़ ली और प्रतीक की एक न चलने दी, जो कि डम्बोलीना, रितेश और अभिजीत ने मतलब प्रतीक के इशारे पर नाच रहे थे, लेकिन रश्मि ने चलो तो भी थोड़ा अकल से काम लिया। ऐसे में प्रतीक को अपना गेम थोड़ा सा बदल लेना चाहिए। प्रतीक ने क्या सोचा कि जैसे वो डम्बोलीना या फिर अभिजीत या फिर रितेश को चला लेता है, शायद वो रश्मि को भी चला लेगा, लेकिन रश्मि इतना पसंद नहीं करती है प्रतीक को। तो प्रतीक को क्या है कि सेम पैटर्न फॉलो करता है। उसकी जो टेक्निक है ना कि बस एक ही एक ही तरीके से वो सब पर चढ़ने की कोशिश करता है। या रश्मि ने तुरंत बोल दिया ले भाई तू आके बैठ जा यहाँ पे, तू डिसाइड कर ले, मेरे को मेरा काम करने दे। जिस तरीके से यहाँ पर प्रतीक पै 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 कर रहा था, रश्मि को बस यही एक मौका चाहिए था और प्रतीक ने थाली में सजाकर रश्मि को एक मौका दे दिया। अगर प्रतीक थोड़ा सेंसिबल तरीके से बात करता, रुकता, थमता, सांस लेता, सामने वाले को पॉइंट रखने देता और रश्मि को अपना बात करने का पूरा मौका देता, तो शायद रश्मि सोच भी लेती, लेकिन नहीं, प्रतीक तो सोचता है कि भाई वो वही सही है, वो जो बोलेगा वही होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो फिर किस कदर ये खिसिया जाता है। हमने यहाँ देखा उमर भी यहाँ पर नॉमिनेट हुआ, यहाँ करण भी नॉमिनेट हुआ, यहाँ तेजा भी नॉमिनेट हुई, या निशांत भी नॉमिनेट हुआ, लेकिन इतना ये रोना धोना इन लोगों ने नहीं करा जितना शमिता ने करा था और जितना यहाँ प्रतीक ने। तो प्रतीक और शमिता दोनों ही एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, दोनों को ही हार बर्दाश्त नहीं होती है, दोनों ही जो है चीज़ें अपने हिसाब से होना चाहते हैं।
अगर चीज़ें इनके हिसाब से नहीं होती तो फिर सामने वाला अनफेयर हो जाता है। और यहाँ शमिता तो कितनी बेवकूफ़ है, कितनी दो पैसे की अकल नहीं है, ये बड़ी तो हो गई है लेकिन दिमाग से बड़ी नहीं हुई है। शमिता कितनी बेवकूफ़ है। आपने देखा होगा कि Abhijit Bichukle के ये लोग बोलते हैं कि दादा आप तो मराठी के इतने सुपरस्टार हो, आप बिग बॉस मराठी होस्ट करो। Abhijit Bichukle वो जस्ट एक्टिंग, वो सिर्फ एक्टिंग कर रहा था सलमान के अंदाज में कि ए करण तू सिर्फ लबलबाटा या फिर तू कुछ नहीं करता, उमर तेरा ऐसा वैसा, ऐसे ही फ्लो फ्लो में वो बोलते था ये राखी तेरा भाड़े का पति है क्या, बस इतना बोल दिया। अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिए मिलोड, जब बिचुकले बाबा ये एक्टिंग कर रहे थे और कह रहे थे कि राखी तेरा पति भाड़े का है क्या, राखी सावंत और राखी का भाड़े का पति दोनों वहाँ हंसी ठिठोली कर रहे थे, बिचुकले के एक्टिंग को एंजॉय कर रहे थे। लेकिन अगले ही दिन सुबह सुबह ये शम्मो नहीं चम्मो चाची मुद्दा बनाती है, वो बोलती उस राखी को है जिसके सामने बिचुकले बोल रहा था, तब राखी के भी गुर्दे नहीं चले, लेकिन राखी ने मॉर्निंग में खामखा मुद्दा बनाया। तो ये कितनी मतलब कान की कच्ची है। वंस अगेन मैं अपने वही स्टेटमेंट रिपीट करना चाहूंगा, दो पैसे की अकल ली है चम्मो चाची के अंदर और कैसे राई का पहाड़ बन गया, मतलब इतना गलत कोई कैसे हो सकता है भाई। और हर चीज़ में ये बोलते थे कि मेरी मम्मा को पसंद नहीं आया होगा। आज भी यहाँ पर बोल रही थी बिचुकले के साथ कि आपने भी मेरा दिल दुखाया, मेरी मम्मा देख रही हो पसंद, आपकी मम्मा कौन है भाई, भारत की प्राइम मिनिस्टर, जो उनके हिसाब से चीज़ें चलेंगी। मतलब आप देख लीजिए यार, फिर इनके भी कुछ फैन आते मेरे पास कि सर आप चम्मो चाची के पीछे पड़ गए, तुम्हारी चम्मो चाची कुछ अच्छा कर रही है क्या, या ये एक्टिंग चल रही थी, वो मजाक कर रहा था, उस मजाक में भी ये चम्मो चाची के गुर्दे चल गए और राखी के पति को भाड़े का पति बोल दिया। जिस समय ये मजाक मस्ती चल रही थी, राखी और राखी का भाड़े का पति दोनों हंस रहे थे। और आप याद करें तो कल रात के एपिसोड में ये राखी का भाड़े का पति खुद कह रहा था कि मैं किसी का पति पति नहीं हूं, और ये भी कह रही थी कि उधर से वो डम्बोलीना के साथ जब ये बैठा था, जाओ उधर ही जाके बैठो, जब उधर दाल नहीं गलेगी तो तुम इधर आओगे, और खुद ये उंगली दिखाती रहती है, धक्का मारती रहती है, झाड़ू मारती रहती है। तो कौन पत्नी नेशनल टीवी पर अपने पति को झाड़ू से मारेगी या जूली बन के धक्का देगी, या फिर कौन पति होगा जो बोलेगा कि यह मैं तेरा पति पति नहीं हूं, मैं कंटेस्टेंट हूं। तो जब आप खुद अपने पति को मार रही हो, जब आपका पति खुद कह रहा है कि वो आपका पति नहीं है, तो सामने वाला तो फिर मजाक मस्ती में भी अगर वो चीज बोल रहा है तो लोगों के गुर्दे छिल रहे हैं। आप ये देखिए कि कंटेस्टेंट आपस में, ये बिचुकले स्पेशली अगर ये लोग मजाक मस्ती में भी बातें करते तो ये चम्मो चाची और ये लोग कैसे मुद्दा बना देते हैं। जबकि सलमान खान ने भी तो कुछ ऐसा ही बोला था कि राखी सावंत आपकी शादी हो गई है पर आपने सरनेम क्यों नहीं बदला, तो राखी सावंत और इसका पति जो है अपने अतरंगी लॉजिक देता रहा, तब तो किसी ने कुछ नहीं कहा। यही नहीं, हमने कल रात के ही एपिसोड में देखा ये राखी का पति चौड़े में कह रहा था कि मैं किसी का पति नहीं हूं। भाई इतनी जल्दी आप लोग कैसे भूल जाते हैं? यहाँ किसी ने भी दिमाग का परिचय नहीं दिया, किसी ने भी बुद्धि का प्रयोग नहीं किया, किसी ने यह नहीं बोला कि भाई आपका पति तो खुद कल डंके की चोट पर कह रहा था कि वो किसी का पति नहीं है। जब आप खुद ऐसी बात करोगे तब आपको चलता है, लेकिन वही चीज कोई और बोल देता तो राखी ने ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामा किया है चम्मो चाची की वजह से। चम्मो चाची ने आग लगाई और उसके बाद खाम खा का मुद्दा बना। साबित हो रहा है कि चम्मो चाची में दो पैसे का बिल्कुल भी दिमाग नहीं है। और यहां पर प्रतीक एक्चुअली में सही चीज का स्टैंड ले रहा था, हालांकि प्रतीक को भी लगा कि भाई ये सीरियस बोला होगा, लेकिन एक्चुअली में ये मजाक था। और मैं एक्साइटेड हूँ ये देखने के लिए वीकेंड पर कि सलमान खान अगेन यहाँ शमिता शेट्टी को थोड़ा सा ज्ञानवर्धन करते हैं या नहीं कि चम्मो तुम तो इस कदर बौखला चुकी हो कि तुमको तो हर चीज़ बहुत ही घटिया लगती है, जबकि प्रीटी कन्वीनियंटली तुम सब भूल चुके हो कि तुमने क्या क्या बोला है क्या नहीं बोला है। खैर देखते हैं वीकेंड पर ये मुद्दा उठता है या नहीं, क्योंकि ये मुद्दा एक्चुअली में उठना चाहिए। जिस तरह से अगेन ये सब लोग बिचुकले को टारगेट कर रहे थे वो वहां पर गलत नहीं था। बाकी ये हाइजीन का मुद्दा, टॉयलेट में वो चौक हो गया, ये सारी चीज़ें तो खैर इनके बारे में क्या ही बात करना। साबित हो रहा है कि सो कॉल्ड सेलिब्रिटीज़ अपने बेसिक हाइजीन भी ये लोग कितना मतलब ध्यान नहीं देते हैं। खैर नॉमिनेशन के फर्स्ट राउंड में वहां करण सेव हो जाता है रश्मि की बदौलत। अगले राउंड में करण और राजीव की टक्कर होती है, जहां राखी सावंत ने अपने अतरंगी लॉजिक देकर अतरंगी तरीके से राजीव अडातिया को सेव कर दिया और अगेन एक और राउंड में राखी सावंत खुद जाती है और निशांत की जगह वो अगेन राजीव अडातिया को पिक कर लेती है और सडनली अब राखी सावंत फेयर हो जाती है। हम देखते हैं कि बाहर बैठकर जब बात कर रहे हैं ये सब तमाम लोग, तो शमिता कहती है, सॉरी चम्मो चाची कहती है कि नहीं Rakhi was fair, Rakhi was fair, Rakhi ने आपके भाई को सेव कर लिया तो राखी फेयर हो गई, लेकिन डम्बोलीना ने आपको सेव न करके प्रतीक को सेव किया तो वो आपके लिए अनफेयर थी। और कोई आश्चर्य की बात नहीं अगर वीकेंड पर सलमान खान ये बोलते कि शम्मो जिस राखी को तुम फेयर फेयर बोल रही थी वो राखी वीआईपी जोन के अंदर बैठकर तुम्हारे अंदर अंग्रेजी आत्माएं घुस जाती हैं और अफलातूनी मुंह बना रही थी। एंड देखना इंटरेस्टिंग होगा अगर सलमान ये चीज़ बोलता है तो शमिता का एक्सप्रेशन और रिएक्शन क्या होता है, क्योंकि शमिता अब तक इस राखी को फेयर फेयर बोल रही है, सडनली कैसे वो राखी के खिलाफ मोर्चा खोलेगी ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। अगर ऐसा हो जाए तो भाई मज़ा आ जाएगा। इसके अलावा तो इस एपिसोड में कुछ खास बातें हुई नहीं है। वो एक स्पॉन्सर्ड टास्क हुआ और इसके बाद राखी और भाड़े के पति का जो मुद्दा बनता रहा, वहीं हम देख रहे हैं कि ये जो सो कॉल्ड वीआईपी वाले हैं इन सबकी एकता में एक दरार पड़ चुकी है। डम्बोलीना, रितेश लीना और अभिजीत लीना जो है वो प्रतीक को अपनी साइड रखना चाहते हैं। हालांकि राखी भी प्रतीक के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखती है, लेकिन रा, राखी एक बेलगाम घोड़े की तरह किधर किसी भी डायरेक्शन में दौड़ सकती है। और राखी वीआईपी सॉरी वो ticket to finale जीत चुकी है, वीआईपी जोन जो है वो डिसॉल्व हो चुका है। ऐसी लाइव फीड के थ्रू कुछ अपडेट्स आई हैं। अब ये सारी चीज़ें हम कल परसों और फ्राइडे की नाइट तक ये सारी चीज़ें देखेंगे, क्योंकि बिग बॉस जो है वो खाम खा का लव लपाटा, खाम खा राखी का अफलातूनी जूली अंदाज, मौजूली का अंदाज, ये सारी चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करेगा। बीच बीच में हमें POTTY-LEENA की लव स्टोरी भी देखने को मिलेगी। अगेन प्रतीक वो सेम पैटर्न फॉलो कर रहा है कि एक, कोई लड़की बाहर से आती है, प्रतीक उसके प्रति सॉफ्ट कॉर्नर लेकर के आगे बढ़ने लगता है। कहता खुद को लोन वॉरियर है, लेकिन प्रतीक को देखो तीन तीन लोगों का सपोर्ट है वीआईपी जोन से, निशांत का सपोर्ट तो है ही, और लाइव फीड में आज उसने उमर ने बोला भी कि ये है लोन वॉरियर, पांच पांच लोगों के सपोर्ट पे चलता है, खेलता है, लेकिन खुद को लोन वॉरियर कहता है। तो ये रहा है आज के इस एपिसोड का हाल ताना बाना, जहां पर सारी टास्क का, हर चीज़ का बिग बॉस ने मजाक बना के रख दिया। आप कंटेस्टेंट को नॉमिनेट करते हो और सेव भी खुद ही करवा लेते हो। उसके बाद सलमान खान वीकेंड पर आकर बोल देता है ये शो तो जनता का है, यहाँ जनता ही सब कुछ डिसाइड करती है। जनता ने कौन सी टास्क में डिसाइड करा कि राखी को जाना चाहिए, जो कि अभी दो वीक पहले आई है, वो ticket to Finale जीत गई है। गजब बात है। एक तरफ बिग बॉस कहता है कि जो वीआईपी जोन का मेंबर होगा वही ट्रॉफी का हकदार होगा, लेकिन हमने देखा कि पहले भी वीआईपी जोन डिसॉल्व कर दिया, सबको नॉन वीआईपी बना दिया, और अब जो टास्क होगी जो हम कल से देखना शुरू करेंगे, वहां पर भी टास्क खत्म होते से ही और राखी ticket to Finale जीतती, वैसे ही वीआईपी जोन अगेन डिसॉल्व हो जाता। तो राखी अकेली अगर ट्रॉफी के हकदार है तो फिर बाकी लोग क्या करें? तो जो लोग डे वन से आए हुए हैं वो क्या करें भाई, शो छोड़ के किसी दूसरे ग्रह पे चला जाए कि ई गोला छोड़ने का समय आ गया है भाई, राखी आते से ही फाइनलिस्ट बन गई है, तो भाई इससे बड़ा मजाक तो खैर हो नहीं सकता। क्या लगता है comment करके जरूर बताएं, और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और करें Subscribe DskTalks को यदि आपने नहीं किया तो। आपने समय निकाला और ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।